Good evening friends, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Utkarsh nursing live classes में। आशा करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी स्टडी अच्छी चल रही होगी। एंड आज की क्लास को हम कंटिन्यू करते हैं हमारी लास्ट क्लासेस से। सो आज की क्लास में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के अंदर काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, Lumber puncture. ठीक है, यहाँ से आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनते हैं एंड ये वो सिलेक्टेड टॉपिक हैं जो किसी एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जो आपके सिलेक्शन के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंस रखते हैं। सो, अच्छे से क्लास को एंजॉय करना एंड जो भी कोई डाउट्स होते हो आप दिए हुए सपोर्टिव नंबर पे पूछ सकते हो एंड कमेंट में डाल सकते हो। एंड डिस्क्रिप्शन के अंदर क्लासेज के लिंक होते हैं, जो भी अपनी क्लासेज हैं ओल्ड वाली उन सभी के डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, आप वहां पे जाके क्लासेज पे विजिट कर सकते हैं। एंड अगर आपकी और भी कोई इसके अदर क्वेरीज होती है तो आप पूछ सकते हैं। And one more thing, classes को आप शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आपके शेयर लाइक एंड व्यूज़ ही हमारा मोटिवेशन होता है। सो आप क्लासेज को लाइक एंड शेयर जरूर करें। सो क्लास को शुरू करते हैं हम। आज ही क्लास के अंदर हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, वो आपका है Lumber puncture से। ठीक है गाइस, Lumber puncture है जो आपके क्या होता है, कैसे यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट की पॉइंट रहने वाला है इसके अंदर से, सब हम डिस्कस करेंगे। सो क्लास को शुरू करते हैं। सो क्लास को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। हम क्लास को शुरू करते हैं Lumber puncture से। ठीक है, Lumber puncture नाम तो सभी ने सुना होगा। एंड यहाँ पे थोड़ा सा वेरिएशन आता है स्टूडेंट्स को। यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे जो साइट होती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती है कि Lumber puncture के अंदर जो नीडल होती है, यहाँ से बहुत क्वेश्चन आता है कि जो नीडल होती है उसको कौन से स्पेस पे, कौन से वर्टिब्रा के अंदर इंसर्ट करते हैं। ठीक है, तो सारे क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, क्या क्या कॉम्प्लिकेशन होते हैं, क्या क्या पर्पज होते हैं, क्या प्रोसीजर होता है, क्या पोजीशन देते हैं, ये सब आपके प्रैक्टिकल एंड थ्योरी बेसिस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले Lumber puncture होता क्या है, ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके अंदर आपके स्पाइनल कॉर्ड के अंदर एक नीडल को इंसर्ट किया जाता है। वो क्यों किया जाता है, क्या क्या पर्पज होते हैं, तो सबसे पहले आपको मैंने एक टर्म बोला है यहाँ पे कि आप नीडल होती है, नीडल को ध्यान से समझना सारी बातें। नीडल होती है यहाँ पे, नीडल कितने गोज की होती है, एक बाईस गोज की होती है एंड एक पच्चीस गोज की नीडल होती है। ठीक है गाइस, इस नीडल को मैंने सिंपली एक वर्ड बोला है सब आर्कनोइड स्पेस। ठीक है, आपको लाइन टू लाइन समझ आएगी, सब आर्कनोइड स्पेस के अंदर इंसर्ट किया जाता है, मैंने सिंपली यही लाइन बोली है। अब सब आर्कनोइड स्पेस क्या होता है आपको ये टर्म समझ में आ जाएगा तो आपको ये पूरा प्रोसीजर समझ में आ जाएगा। तो आइए ध्यान से समझते हैं सब आर्कनोइड स्पेस क्या होता है। सब आर्कनोइड स्पेस आपका जो मेनिंजियस होती हैं, आपका ब्रेन होता है, देखिए कैसे होता है, स्काल्प होता है, फिर स्कल होता है, ठीक है गाइस, स्काल्प होता है, स्कल होता है, उसके बाद में आपकी मेनिंजिस होती है, then इसके बाद के अंदर आपका ब्रेन प्रेजेंट होता है। तो ये सीक्वेंस होता है क्या, आपके ब्रेन की जो कवरिंग होती है। सबसे पहले स्काल्प होता है जो आउटर विजिबल होता है, then उसके बाद स्कल्प आता है, फिर मेनिंजिस आती है, then meninges के बाद के अंदर जो आपका प्रेजेंट होता है वो आपका क्या होता है, ब्रेन प्रेजेंट होता है। अब यहाँ पे मैंने एक वर्ड यूज किया है मेनिंजिस, ठीक है, मैंने लास्ट क्लास में भी समझाया है जब Nervous Tissue हमने डिस्कस किया था, दो पार्ट थे, जाके अच्छे से देख लेना क्या कैसे होता है। मेनिंजिस होती है, इसकी तीन लेयर होती है। आप तीन लेयर को याद रखने के लिए एक ट्रिक याद रखना, डी ए पी, ठीक है। तीन लेयर होती है, dura mater, dura mater, arachnoid mater and pia mater, ठीक है। ये तीन इसकी इंपॉर्टेंट मेनिंजिस की लेयर होती हैं। ये मेनिंजिस की ये तीन लेयर होती हैं। देखो याद रखने का तरीका होता है, ये जो लेयर होती है इसको आप आउटर लेयर बोलते हो एंड ये होती है मिडिल लेयर होती है। गाइस बहुत ध्यान से सुनना, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, समझ में आएगा। एंड ये होती है आपकी इनर लेयर होती है। याद रखने का तरीका, डी से आप याद रखना, डी से आप याद रखना दूर वाली लेयर, आउटर मतलब ब्रेन से दूर वाली, ठीक है, ये दूर वाली और ये पास वाली, ओके। तो इनर लेयर है पास वाली और ड्यूरामीटर है वो दूर वाली है। मैं आपको समझाने जा रहा हूं सब आर्कनॉइड स्पेस, ठीक है। सब आर्कनॉइड स्पेस यहाँ पे कौन सा होगा, सबसे पहले ध्यान से सुनना। यहाँ पे आर्कनॉइड के ऊपर वाला, ठीक है, ये वाला तो हो गया एपीड्यूरल, ठीक है, एपी के नीचे सब बोलोगे तो इसलिए आपने क्या बोला, सबड्यूरल स्पेस। समझ आ रहा है? ड्यूरामीटर के ऊपर वाला space epidural, epidural space and ये वाला सबड्यूरल स्पेस, ठीक है। Then इसके बाद आर्कनॉइड मीटर और पेया मीटर के बीच का जो स्पेस आता है उससे आप कहते हो सब आर्कनॉइड स्पेस, ठीक है। आ गया सभी को समझ में सब आर्कनॉइड स्पेस कहाँ था? तो आप निडल को कहाँ, और ये जो मैं बात बता रहा हूं ये ब्रेन की नहीं, ये स्पाइनल कॉर्ड, क्योंकि आपको पता होता है जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है उसके दो ही तो पार्ट हैं, ब्रेन and spinal cord. तो ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड की आउटर कवरिंग भी सेम होगी, तो वही कवरिंग इसकी स्पाइनल कॉर्ड की भी मानी जाती है। तो मेनिंजिस की वही लेयर स्पाइनल कॉर्ड के अंदर है। तो यहाँ पे सब अरकनोइड स्पेस के अंदर आप क्या करने जा रहे हो, एक निडल इंसर्ट करने जा रहे हो। अब यहाँ पे आपको समझ में आ चुका है कि आप सब अरकनोइड स्पेस के अंदर निडल इंसर्ट करोगे, लेकिन पर्पज क्या होंगे, ठीक है। डेफिनेशन लिखना कोई बड़ी बात नहीं है गाइस, आपको समझ आना चाहिए, ठीक है ना। तो अब आपको ये मैंने समझा, एक निडल इंसर्ट कर रहे हो आप सब अरकनोइड स्पेस के अंदर, वाई क्यों कर रहे हो, क्या पर्पज है आपका यहाँ पे, ठीक है। तो आइए हम पर्पज समझने की कोशिश करते हैं कि पर्पज क्या क्या है, ठीक है। मैं इधर पर्पज लिखने जा रहा हूँ, तो पर्पज देखते हैं क्या क्या है। तो पर्पज हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वहां से क्वेश्चन आ चुका है, या बस यहां से क्वेश्चन आ चुका है। ये वाला स्पेस पूछता है एग्जाम के अंदर कि सब अरकनोइड स्पेस किस किस के बीच में होता है। आप ये वाला कॉन्सेप्ट याद रखना, क्वेश्चन गलत नहीं होगा कभी भी आपका, वो इंपॉर्टेंट है, वो क्वेश्चन आ चुका है। तो पर्पज, अब यहाँ पे आप सी एस एफ कलेक्शन के लिए, अब ये सी एस एफ क्या बला है इसको भी समझेंगे, है ना, रटना नहीं पड़ेगा। सी एस एफ के C S F collection, C S F pressure check करने के लिए, हाँ सी एस एफ कलेक्शन के लिए, सी एस एफ प्रेशर के लिए, और स्पाइनल अनस्थीसिया भी दे सकते हो आप यहां से, स्पाइनल अनस्थीसिया भी दे सकते हो, ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन भी कर सकते हो, ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी दे सकते हो। एंड और क्या पर्पस हो सकता है यहाँ पे आप सी एस एफ एनालिसिस के लिए भी, मतलब कि कोई आपको सी एस एफ के रूटीन जांचें करनी होती है उसके पर्पस से भी आप इसे यहाँ पे इस प्रोसीजर को परफॉर्म कर सकते हो। तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट बात ये आ रही है कि ये C S F C S F नाम आपके सामने ज़्यादा आ रहा है, ठीक है। तो आइए सी एस एफ क्या होता है इसको समझते हैं। सी एस एफ तो पर्पस लिख लेना। अब हम सी एस एफ के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सी एस एफ के बारे में मैं कुछ पहले भी बता चुका हूँ कुछ बातें, ठीक है। तो देखो सी एस एफ इसकी फुल फॉर्म होती है सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड, ठीक है गाइस, लिख लेना cerebro spinal fluid C S F की फुल फॉर्म होती है। ये आपने नाम सुना होगा, ब्रेन के अंदर, ध्यान से सुनना सभी, ब्रेन के अंदर आपके लेटरल वेंट्रिकल प्रेजेंट होते हैं, लेटरल वेंट्रिकल्स प्रेजेंट होते हैं। ये लेटरल वेंट्रिकल्स, अब सभी को पता है कि वेंट्रिकल्स तो आज तक हम सुनते हैं हमारे हार्ट में प्रेजेंट होते हैं, दो प्रेजेंट होते हैं राइट एंड लेफ्ट, जिनको आप पंपिंग चैम्बर भी कहते हो। लेकिन यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि आपके हार्ट में ही नहीं आपके ब्रेन में भी वेंट्रिकल प्रेजेंट होते हैं, जिन्हें आप नाम देते हो लेटरल वेंट्रिकल्स। ठीक है गाइस, और लेटरल वेंट्रिकल कितने होते हैं? दो प्रेजेंट होते हैं। इसके बाद में आपके थर्ड वेंट्रिकल भी प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, थर्ड वेंट्रिकल प्रेजेंट होते हैं एंड फोर्थ वेंट्रिकल भी प्रेजेंट होते हैं। ये कितने होते हैं नंबर में? एक एक। तो आपसे कोई एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि ब्रेन में टोटल कितने वेंट्रिकल प्रेजेंट होते हैं, तो आप आंसर कीजिएगा टोटल इन नंबर फोर। आपके टोटल फोर नंबर के अंदर आपके लेटरल वेंट्रिकल्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, अब ये वेंट्रिकल्स का फंक्शन क्या है, क्यों प्रेजेंट होते हैं, तो आइए सुनते हैं। देखो, ये जो वेंट्रिकल्स होते हैं इनके अंदर आपके कोरोइड प्लेक्सस प्रेजेंट होती है। क्या प्रेजेंट होती है? कोरोइड प्लेक्सस, नाम ध्यान रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कोरोइड प्लेक्सस प्रेजेंट होती है। ये कोरोइड प्लेक्सस आपके वहां पे सी एस एफ प्रोडक्शन का वर्क करती है। क्या करती है ये? सी एस एफ प्रोडक्शन। ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम के अंदर, सी एस एफ प्रोडक्शन कौन सी सेल से होता है? कोरोइड प्लेक्सस जो प्रेजेंट होती है उन्हीं से आपका सी एस एफ प्रेजेंट होता है। ठीक है, ये choroid plexus continue C S F production करती है। अब एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि मैक्सिमम सी एस एफ का प्रोडक्शन कौन से वेंट्रिकल से होता है, आप एक ही राइट आंसर करना, अगर तीनों ऑप्शन में हो तो लेटरल वेंट्रिकल से मैक्सिमम अमाउंट के अंदर सी एस एफ का प्रोडक्शन होता है। ठीक है, अब यहाँ पे आपको पता चल चुका है कोरोइड प्लेक्सस यहाँ पे प्रेजेंट होती है चारों वेंट्रिकल के अंदर, लेकिन सबसे ज्यादा लेटरल वेंट्रिकल। अब जो सी एस एफ मान लीजिए यहाँ से प्रोडक्शन हुआ, ठीक है, यहाँ से लेटरल वेंट्रिकल से प्रोडक्शन हुआ, फिर ये foramen of foramen of Monro के थ्रू ये थर्ड वेंट्रिकल में आता है। ठीक है, थर्ड वेंट्रिकल से ये डक्ट ऑफ सेल्विस के थ्रू फोर्थ वेंट्रिकल में आता है एंड फोर्थ वेंट्रिकल के थ्रू कहाँ जाता है ये? ठीक है, ध्यान से सुनना, फोर्थ वेंट्रिकल के थ्रू सी एस एफ आपका ये जाता है सब arachnoid space, जो आपके ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड दोनों जगह प्रेजेंट होता है। ठीक है, सी एस एफ यहाँ पे आके आपके सब अरकनॉइड स्पेस के अंदर आता है। अब क्वेश्चन ये बनता है, सब अरकनॉइड स्पेस में आपका सी एस एफ आ गया है तो अब आप प्रोसीजर तो कर ही लोगे, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट सुन लीजिए। जो सी एस एफ होता है वो किस रेट से प्रोड्यूस होता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट, कितना होता है, क्या प्रेशर होता है। तो सी एस एफ के बारे में यहीं पे कुछ पॉइंट है जो इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन बनते हैं, जान लेते हैं। सी एस एफ की जो प्रोडक्शन रेट होती है zero point five M L per minute. अगर हमसे हावर्स में क्वेश्चन पूछ ले thirty M L per hours, अगर हमसे पर डे में या ट्वेंटी फोर आवर्स में क्वेश्चन पूछ ले सात सौ बीस एम एल पर डे। ठीक है, ये आपका। लेकिन अगर हमसे कांस्टेंट वैल्यू पूछ ले तो आप करना one forty M L per day. ये कांस्टेंट वैल्यू क्या है? अगर कांस्टेंट वैल्यू का मतलब यही है सात सौ बीस एम एल तो वहां रुकेगा नहीं, जो बना है वो एब्जॉर्ब ही होगा। किसके थ्रू एब्जॉर्ब होता है? C S F. Arachnoid villi present होती है आपके सब एर्कनॉइड स्पेस के अंदर, उनके थ्रू सी एस एफ का रीअब्जॉर्प्शन कर लिया जाता है। एंड जो कांस्टेंट अमाउंट बचता है, रेंज में पूछे one thirty to one fifty M L आपकी कांस्टेंट वैल्यू होती है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बनते हैं एग्जाम के अंदर, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, बनते हैं। ठीक है, लिख लेना इनको। अब सी एस एफ का जो प्रेशर होता है, ये सी एस एफ का प्रोडक्शन रेट था। अब जो सी एस एफ का जो प्रेशर होता है वो कितना होता है, तो आपको एक ही राइट आंसर करना है, sixty to one eighty M M H two O. ठीक है, और ये भी ना हो क्योंकि थोड़ा बहुत वेरिएशन हर बुक में होता है, तो ये भी लिख सकते हो फिफ्टी टू वन फिफ्टी। और अगर M M of H G में पूछ ले तो पाँच से पंद्रह M M of H G, ये आपका सी एस एफ के रिगार्डिंग क्वेश्चन। ठीक है, एडल्ट की रेंजेज हैं ये सभी। अब हम हमारे टॉपिक पे आते हैं जो चल रहा था, सी एस एफ आपके सब अरकनॉइड स्पेस के अंदर प्रेजेंट होता है। अब यहाँ से जो क्वेश्चन बनेगा, यहाँ से जो क्वेश्चन बनेगा कि आप Lumber puncture कौन सी कंडीशन में नहीं कर सकते हो, तो ऐसी कोई भी कंडीशन सुन लो ध्यान से, ऐसी कोई भी कंडीशन जहां पे ब्रेन से रिगार्डिंग बात आ जाए, ब्रेन से रिगार्डिंग डिजीज हो, उस कंडीशन में आप Lumber puncture मत करना। मतलब क्या हुआ, कॉन्ट्राइंडिकेटेड हुआ, ब्रेन से रिगार्डिंग कोई भी डिजीज हो, ठीक है। तो आप क्या करना यहाँ पे, प्लीज क्लास को लाइक और शेयर। आपके लास्ट क्लासेस के अंदर बैड व्यूज थे, ठीक है, मेरा मन नहीं किया क्लासेस बनाने का, लेकिन जब स्टूडेंट्स का कॉल आते हैं, मैसेज आते हैं, तो मैं क्लासेस बनाने के लिए मैं खुद से आ जाता हूँ, लेकिन आपके व्यूज़ एंड शेयर मुझे चाहिए, ठीक है। क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। ओके, आइए हम देखते हैं ऐसी कौन सी कंडीशन है। क्वेश्चन बनता है एग्जाम के अंदर, तो जो ब्रेन के रिगार्डिंग कोई भी कंडीशन हो वहां पे कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है Lumber puncture. एग्जाम्पल के लिए इंक्रीज आई सी पी, ठीक है, brain tumour, increase I C P, brain tumour and और क्या होगा यहाँ पे, ठीक है guys, increase I C P, brain tumour. तो यहाँ पे आप ये बात ध्यान रखना, यहाँ पे आपका जो Lumber puncture है कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, यहाँ पे आपको Lumber puncture नहीं करना है, वरना आप फर्दर कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर दोगे। कंडीशन को ठीक करने जा रहे थे, पर्पज क्या था और कर कुछ और दोगे। करना तो वैसे तो नर्सिंग वाले कुछ भी नहीं करते प्रोसीजर तो, लेकिन ये जनरल नॉलेज की बातें होती हैं, ठीक है। अब कॉन्ट्राइंडिकेटेड तो बता दिए, इंडिकेशन भी बता दीजिए मैं। तो इंडिकेशन के अंदर एक क्वेश्चन बना हुआ है इंडिकेशन में, तो इंडिकेशन से आपको सिंपली जहां पे मैं बोल दूं क्वेश्चन मार्क है तो उससे क्वेश्चन मार्क करना, क्वेश्चन आ चुके हैं एग्जाम्स के अंदर, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आपको मैं इंडिकेशन बताने जा रहा हूं। इंडिकेशन के अंदर आपको लिखना है गाइस, जो मेनिंजाइटिस होता है, इन्फ्लामेशन ऑफ the meninges, ठीक है, मेनिंजाइटिस, मेनिंजाइटिस की कंडीशन के अंदर आप Lumber puncture करते हो। ये क्वेश्चन पूछ चुका है बहुत से एग्जाम के अंदर एंड U P N H M two thousand nineteen के अंदर भी ये क्वेश्चन पूछा गया था कि Lumber puncture को कौन सी कंडीशन में करते हैं। ऑप्शन में होते हैं, लेकिन मेनिंजाइटिस की कंडीशन में आप ये क्या होता है, इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस माना जाता है Lumber puncture, ठीक है। सो आपको Lumber puncture एंड इसके साथ साथ में और कौन कौन सी कंडीशन है जहां पे आप ये सब कर सकते हो, तो ध्यान से सुनना। Tuberculosis, fungal fungal infection, Pott's disease, bacterial and viral infection, bacterial and viral infection. तो यहाँ पे ऐसी कोई कंडीशन है जिनके अंदर आप इंडिकेशन होते हैं आपका Lumber puncture करने के, जिसके अंदर से क्वेश्चन मेनिंजाइटिस से बहुत बार पूछा जाता है। अब आपको समझ आ चुका है पर्पज क्या है, इंडिकेशन क्या है, कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है। पर्पज का मतलब होता है कि आपका उद्देश्य क्या है वो करने का, आप क्यों करने जरूर। इंडिकेशन वो होता है कि आप इस कंडीशन के अंदर आप Lumber puncture कर सकते हो, वो एक इन्वेस्टिगेशन के तौर पे माना जाता है। ठीक है, ये आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। अब हम जो बात करने जा रहे हैं कि प्रोसीजर परफॉर्म कैसे करते हैं, इंपॉर्टेंट बात तो ये आती है। तो ये प्रोसीजर, अब यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आ रही है कि ये प्रोसीजर कैसे करते हैं। तो प्रोसीजर, जब भी कोई प्रोसीजर करने जाते हो तो रिलेटिव या तो खुद पेशेंट कंसेंट देगा या उसका कोई रिलेटिव देगा, मैं बातें बता चुका हूँ। कंसेंट ले लेना, राइट आइडेंटिफाई पेशेंट करके उसको प्रोसीजर एक्सप्लेन करके उससे कंसेंट ले लेना। आपको आर्टिकल्स कलेक्ट करने होते हैं। यहाँ पे जो आर्टिकल्स की बात आएगी, आर्टिकल्स क्या क्या होंगे आपके पास में, तो आर्टिकल्स के अंदर सबसे पहले आपके पास होना चाहिए एक तो नीडल होनी चाहिए, ठीक है, दूसरा आपके पास में सैंपल कलेक्शन बोतल होनी चाहिए, तीसरा नीडल सैंपल कलेक्शन बोतल, तीसरा बीटाडीन, चौथा लोकल अनस्थीसिया, ठीक है, चौथा अनस्थीसिया, और पांचवा जो इंपॉर्टेंट है, बाकी तो बहुत सारी चीजें होती हैं, मैनोमीटर। ठीक है, जब क्वेश्चन बनेंगे इनसे रिगार्डिंग उनके बारे में बातें करते हैं। तो नीडल होती है तो आप यहाँ पे दो तरीके से नीडल यूज करते हो, बाईस गोज और पच्चीस गोज की। जो बाईस गोज की जो गाइस नीडल होती है वो आप एडल्ट में यूज करते हो, एंड जो पच्चीस गोज की होती है वो आप चाइल्ड में यूज करते हो। ठीक है, तो ये आपको यहाँ पे ध्यान होना चाहिए नीडल से। ओके, नीडल आप बाईस गोज और पच्चीस गोज की यूज कर सकते हो। स्पाइनल कलेक्शन बोतल कितनी होनी चाहिए तो वो भी आपको पता होना चाहिए। टोटल कितनी होनी चाहिए, तीन होनी चाहिए। कौन कौन सी होनी चाहिए, एक तो आपकी साइटोलॉजिकल एग्जामिनेशन के लिए, साइटोलॉजिकल एग्जामिनेशन, दूसरा बैक्टीरियल के लिए, और तीसरा वायरल के लिए। इंपॉर्टेंट तो यही होती है, लेकिन आजकल क्या होता है, एक बोतल हम एक्स्ट्रा रखते हैं सैंपल को प्रिजर्व करके, क्योंकि कोई भी कंडीशन हो सकती है जहाँ पे हम सैंपल की नीड पड़ सकती है, तो बार बार तो लंबर पंक्चर करेंगे नहीं, इसीलिए हम एक बोतल एक्स्ट्रा में रखते हैं। लेकिन आपसे एग्जामिनर पूछे तो आप तीन ही बोतल को आप राइट कीजिएगा। तीन सैंपल बोतल हम यूज करते हैं। और बीटाडीन हम क्यों यूज करते हैं, साइट को क्लीन करने के लिए, ठीक है। लोकल एनेस्थीसिया हम यूज कर सकते हैं टू परसेंट जाइलोकेन या फिर लिग्नोकेन, ठीक है। यह भी इंपॉर्टेंट है कि कौन सा एनेस्थीसिया यूज करते हैं, लोकल एनेस्थीसिया यूज करते हैं, लेकिन पेशेंट को हम थोड़ा सा मिडाज देके सेडेट करते हैं ताकि पेशेंट वहाँ पे कोई भी आ, वहाँ पे अगर कॉन्शियस हो जाएगा तो हमारे प्रोसीजर करने के अंदर डिफिकल्टी हो सकती है। मैनोमीटर क्यों यूज करते हैं, सी एस एफ प्रेशर को मेजर करने के लिए आप मैनोमीटर यूज करते हो, ठीक है। प्रेशर आपको मैंने बता दिया है कैसे कितना क्या होता है। अब आप चलो, आपके पास आर्टिकल्स है तो आप क्या करो, पोजीशन कौन कौन सी यूज करते हैं, यहाँ पे पोजीशन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है तो पोजीशन को भी नोट कर लेना, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके रिगार्डिंग वो मैं लिख रहा हूँ, बाकी बातें आप सुनते जाना। पोजीशन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। पोजीशन कौन सी यूज करोगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, पोजीशन लिख लेना सभी। जो फर्स्ट नंबर की पोजीशन होती है फीटल एटीट्यूड पोजीशन, ये भी ऑप्शन में ना हो तो सी से पोजीशन यूज करते हो, ये भी ऑप्शन में ना हो तो आप लिखना lateral position, lateral position with head and knee flexed, head and knee flexed inside. क्यों? और अगर आप इसको एक नाम देना चाहो तो आप इससे बोल सकते हो लेटरल रिकम्बेंट पोजीशन। तो ये तीन तरीके से आप ये पोजीशन दे सकते हो, ठीक है। तीनों आपको एग्जाम में नहीं देगा तो आपको यहाँ पे इनमें से कोई एक मिलेगा, ठीक है। कोई सी भी लैंग्वेज हो सकती है क्योंकि चीज़ सेम रहने वाली है। आपको डायग्राम में शो होगा कि लंबर पंक्चर की शेप कैसी होती है, तो फीटल एटीट्यूड पोजीशन होनी चाहिए या फिर सी से बोल सकते हैं, क्योंकि जो बंदा लेटेगा वो इस तरीके से ही तो लेटेगा, तभी तो आपकी वर्टिब्रा है जो अच्छे से प्रोमिनेंट होगी एंड स्पेस बनेगा जिससे निडल जाने के अंदर डिफिकल्टी नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता चल गया, पोजीशन दे दी, साइट कौन सी यूज करोगे आप, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात तो वही है साइट वाली, तो ये इंपॉर्टेंट है ये चीज़, प्लीज़ फाइव स्टार है, इंपॉर्टेंट है ये, फाइव स्टार है, अच्छे से इसको नोट कर लेना, ठीक है। अब जो नेक्स्ट आएगा ये आपका होगा यहाँ पे साइट सिलेक्शन क्या होगा। तो साइट सिलेक्शन यहाँ पे आप यूज करते हो, एक सिंगल लाइन में मैं कुछ इसको बोलना चाहूँ साइट सिलेक्शन, तो देखो साइट से आपको करना है Lumber puncture, मतलब लंबर वर्टिब्रा, तो एल टू से L five, single best answer तो ये करना, कुछ भी ना हो ऑप्शन में, बता रहा हूँ ध्यान से सुनना क्या बनाना चाह रहा हूँ, अच्छे से सुन लेना, ना एडल्ट दे रखा हो ना कुछ भी दे रखा हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे भी आपसे वेरिएशन आता है, आप एल थ्री से एल फोर, ठीक है गाइस, एल थ्री से एल फोर और एल फोर से एल फाइव। अब ये जो आप यूज करते हो साइट, ये तो आप यूज करते हो एडल्ट के अंदर, और ये जो यूज करते हो आप यूज करते हो चिल्ड्रन के अंदर, ठीक है। ध्यान से सुनना क्या बोलना चाह रहा हूँ, आप जो एडल्ट के अंदर जो मोस्ट कॉमन साइट होती है वो एल थ्री से एल फोर वर्टिब्रा मानी जाती है, एंड जो चिल्ड्रन होती है उनके अंदर मानी जाती है मोस्ट कॉमन साइट होती है वो एल फोर से एल फाइव। वाई रीजन क्या है सुनना ध्यान से, क्योंकि जो स्पाइनल जो कॉर्ड होती है वो एडल्ट के अंदर आपके L above L L one and below L one and above L two vertebra तक होती है, ठीक है। मतलब कि मैं कह सकता हूं जो स्पाइनल कॉर्ड होती है, स्पाइनल कॉर्ड क्या, brain and spinal cord, brain का जो एक्सटेंड पार्ट होता है वो स्पाइनल कॉर्ड होता है। ध्यान रखना स्पाइनल कॉर्ड को इंजुरी नहीं होनी चाहिए Lumber puncture करते समय, इसीलिए जो स्पाइनल कॉर्ड होता है वो एल वन वर्टिब्रा तक होता है और एल वन से बिलो होता है, एल टू से अबव होता है। लेकिन चिल्ड्रन के अंदर जो स्पाइनल कॉर्ड होता है वो आपके एल थ्री वर्टिब्रा तक माना जाता है, इसीलिए आप थोड़ा स्पेस रख के वहां पे Lumber puncture करते हो। लेकिन इंपॉर्टेंट बात सुनना, अगर आपके पास दोनों ऑप्शन में दे रखे हो, ये एग्जाम में नहीं आता है, एग्जाम में यही आता है। अगर आपके पास दोनों एग्जाम में दे रखे हो तो आपको फर्स्ट प्रायोरिटी पे आंसर देना है एल फोर से एल फाइव, चाहे वो एडल्ट हो चाहे वो चिल्ड्रन हो। आपसे पूछ लिया most common site for lumbar puncture, तो आप इसको बिल्कुल मत करना, आपको राइट आंसर करना है एल फोर से एल फाइव, क्योंकि अगर आप इस जगह पे लंबर पंक्चर करोगे तो यहाँ पे भी सूटेबल है और यहाँ पे भी सूटेबल है वो, ठीक है। ध्यान से सुन लेना, ये क्वेश्चन आ चुका है, स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं, तो आपको यही करना है, हंड्रेड परसेंट राइट होगा आपका। ओके, आपको यहाँ तक भी समझ आ गया, साइट हमने सेलेक्ट कर ली। तो सुनना गाइस, अब आपको प्रोसीजर परफॉर्म करना है, सुनते जाना ध्यान से। आपने पेशेंट को पोजीशन दी, फटाफट लिख लेना। पेशेंट को आपने पोजीशन दी, बीटाडीन से साइट को साइट सिलेक्शन किया, साइट को सिलेक्ट कर लिया। साइट सिलेक्ट करने के बाद बीटाडीन से साइट को क्लीन किया, एनेस्थीसिया दिया। एनेस्थीसिया देने के बाद आपने निडल को इंसर्ट किया, ठीक है। अब निडल भी इंसर्ट कर दी, अब क्या करोगे, निडल इंसर्ट करने के बाद स्टाइलेट को रिमूव कर लेना। निडल इंसर्ट करने के बाद स्टाइलेट रिमूव कर लेना। स्टाइलेट रिमूव करने के बाद आपको क्या करना है, थ्री वे कैनुला को वहां पे कनेक्ट करना है, ठीक है। थ्री वे कैनुला क्यों कनेक्ट करना है, क्योंकि आपके पास कितने चैम्बर थे, तीन। लेकिन यहाँ पे पर्पज क्या है थ्री वे कैनुला कनेक्ट करने का, एक कैनुला से तो आप क्या कनेक्ट करोगे, एक कैनुला से आप कनेक्ट करोगे मैनोमीटर। क्यों, C S F pressure check करना है सर, इसीलिए। और एक से क्या करोगे, बाकी चैम्बर से, बाकी से क्या लोगे आप, सी एस एफ सैंपल लोगे, ठीक है। ये आपको क्या करना है, ये प्रोसीजर इस तरीके से परफॉर्म करना है। Then आपका प्रोसीजर जैसे ही कंप्लीट हुआ, आपने सैंपल लिया, सैंपल का अमाउंट कितना रहेगा, तो आपको ध्यान रखना है जो सैंपल का जो अमाउंट रहेगा वो आप करना टेन एम एल, ईच वाइल में कितना होना चाहिए, थ्री एम एल, ये आप नोट करना, ठीक है। कितना होना चाहिए सैंपल का अमाउंट टोटल, ये भी ना हो तो फर्स्ट प्रायोरिटी पे आंसर करना टेन एम एल को। और ईच वाइल में कितना, ten three M L. और जो सी एस एफ का प्रेशर होता है वो एग्जाम में क्वेश्चन आता है, क्योंकि आपने जो मैनोमीटर कनेक्ट किया है वो मेजर करेगा वहाँ पे प्रेशर को कि वहाँ पे प्रेशर कितना था, ठीक है। अब जो आपको यहाँ पे बात समझ में आ गई है, अब आप क्या करने वाले हो, आप सैंपल ले चुके हो वहाँ पे, और जो सैंपल को आप प्रिजर्व करते हो वो बात इंपॉर्टेंट है। तो सुनना ध्यान से, अगर आपने जैसे सैंपल लिया, आपको पता है कि अभी एक दो घंटे के अंदर सैंपल चला जाएगा लैब के अंदर, ठीक है, तो आप सैंपल को रूम टेम्परेचर पे रख सकते हो। एक दो घंटे के लिए आप सैंपल को बाईस से चौबीस डिग्री सेल्सियस मतलब कि रूम टेम्परेचर पे रख सकते हो। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि सैंपल को टाइम लगेगा तो आप इसको प्रिजर्व करना फोर डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है, रेफ्रिजरेटर के अंदर। और अगर सीरोलॉजी एग्जामिनेशन के लिए यूज कर रहे हो तो आप सैंपल को रखना माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे लिए। कितने घंटे के लिए रख सकते हो? बारह से चौबीस घंटे के लिए। इंपॉर्टेंट पूछ ले, अब ऐसे तो अभी तक पूछा नहीं है लेकिन पूछ ले तो ठीक है, नॉलेज के लिए है। अब यहाँ पे आपको ये बात भी समझ आ गई है, लेकिन यहाँ से अब जो आएगा क्वेश्चन यही आएगा कि आप प्रोसीजर कंप्लीट किए हो, अब उसके बाद क्या करोगे? नीडल रिमूव करने के बाद में आप कंप्रेशन बैंडेज की सहायता से साइट को ब्लॉक कर देना ताकि सी एस एफ का लीकेज ना हो। और पोजीशन कौन सी होगी आफ्टर प्रोसीजर? आफ्टर प्रोसीजर जो पोजीशन होगी वो पोजीशन होगी आपकी सुपाइन या फिर फ्लैट पोजीशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, without pillow under the head. क्यों सर, क्या पर्पज है ये ऐसी बात कर रहे हो आप? To prevent post procedure headache. इस बात से प्रिवेंट करने के लिए आप जो मरीज को पोजीशन दे रहे हो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है गाइस, फाइव स्टार लगा लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये बात। पर्पज पूछता है एग्जाम के अंदर कि पर्सन को पोजीशन दी जा रही है आफ्टर लंबर पंक्चर, ये वाली क्या पर्पज होगा? पोस्ट प्रोसीजर हेडेक से प्रिवेंट करने के लिए। एंड कंप्रेशन बैंडेज क्यों यूज कर रहे हो? सी एस एफ लीकेज ना हो इसलिए आप वहां पे C S F bandage use कर रहे हो। अब यहाँ पे अब जो क्वेश्चन आएगा नॉर्मल फाइंडिंग क्या क्या होती है, अब नॉर्मल फाइंडिंग क्या क्या होती है, तो सी एस एफ एनालिसिस की बात कर लेते हैं फटाफट से, ध्यान से सुन लेना।
सी एस एफ एनालिसिस क्या क्या कैसे होता है, ठीक है, नॉर्मल क्या रेंज होती है, क्वेश्चन आता है एग्जाम के अंदर नॉर्मल रेंज से, ठीक है। प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर, आपके कमेंट्स होने चाहिए, ठीक है गाइस। नॉर्मल फाइंडिंग की बात कर रहा हूं, क्वेश्चन आता है नॉर्मल फाइंडिंग से, इनफैक्ट आ चुका है ये क्वेश्चन, सुनना नॉर्मल फाइंडिंग। तो जो सी एस एफ होता है उसकी जो पी एच होती है वो स्लाइटली एल्कलाइन होता है। कितना भाई? सेवन पॉइंट थ्री टू। ये आप एग्जैक्ट वैल्यू याद रखना सबसे पहले तो, ठीक है। पी एच सी एस एफ जो अपीयरेंस होती है ब्राइट और क्रिस्टल कलर, आप देखोगे ना तो थोड़ा चमकीला होता है, जैसा पानी होता है बिल्कुल उस तरीके का होता है, ठीक है। तो सी एस एफ का जो कलर होता है वो क्रिस्टल, ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम के अंदर, ये वाला ब्राइट और क्रिस्टल कलर होता है। तीसरा, यह नॉर्मल है, अब नॉर्मल भी बताऊंगा। तीसरा क्या क्या प्रेजेंट होता है, तो सबसे पहले प्रोटीन होती है, शुगर मतलब कि डेक्सट्रोज होता है, क्लोराइड होता है, कॉर्टिसोल भी होता है, डब्ल्यू बी सी होती है। क्या नहीं होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या नहीं होता है guys? R B C not present. Question आता है which one of the following component are not present in C S F, right answer करना आर बी सी। ऐसा ही क्वेश्चन आएगा आपसे, ये मिलेंगे, आर बी सी नहीं होती है। आर बी सी होती है तो क्या होता है वो भी मैं बताने वाला हूं। तो जो इनकी नॉर्मल जो वैल्यू होती है, ठीक है, जो प्रोटीन, जो आपकी प्रोटीन होती है वो होती है गाइस आपकी thirty to fifty M G per D L. Dextrose होता है वो आपका forty to sixty M G per D L and जो क्लोराइड होता है वो सात सौ बीस से सात सौ बीस से साढ़े सात सौ एम जी पर डी एल होता है। ये अब क्वेश्चन ये भी आता है कि which one of the following component are more present in C S F, तो जो क्लोराइड होता है उसकी वैल्यू तो देखो कितनी ज़्यादा है, क्लोराइड सबसे ज़्यादा पाया जाता है सी एस एफ के अंदर। अब अगर ये सुनते जाना, बहुत इंपॉर्टेंट बता रहा हूं, अगर आर बी सी प्रेजेंट हो गई, आर बी सी प्रेजेंट है तो क्या वो नॉर्मल फाइंडिंग है? बिल्कुल नहीं है। किसको इंडिकेट करेगी? It indicate intracranial haemorrhage, लिख लेना, It indicate intracranial haemorrhage, ठीक है। और इंट्राक्रेनियल हेमरेज हो गया, आप कैसे पता लगाओगे कि इंट्राक्रेनियल हेमरेज या आर बी सी प्रेजेंट है? तो सी एस एफ की अपीयरेंस कैसी होती है? पिंकिश कलर, पिंक कलर का दिखेगा। मतलब मैं बोल रहा था कि एक तरफ C S F bright crystal colour का, अगर सी एस एफ का कलर पिंक कलर का होता तो सी एस एफ के अंदर क्या प्रेजेंट थी? R B C, due to intracranial haemorrhage. तो बताओ आया कि नहीं है यहां तक समझ में? ये अबनॉर्मल फाइंडिंग है। और क्या अबनॉर्मल फाइंडिंग देखने को मिल सकती है? तो यहां पे और अबनॉर्मल फाइंडिंग सुनते जाना फटाफट। देखो अगर टर्बिड कलर टर्बिड कलर होता तो वो किसकी वजह से प्रेजेंट होता? Due to infection. अब इन्फेक्शन गाइस कितने तरीके का होता है? वायरल इन्फेक्शन और बैक्टीरियल इन्फेक्शन, ठीक है। इंपॉर्टेंट तो हमारे लिए यही है, वायरल इन्फेक्शन और बैक्टीरियल इन्फेक्शन। टर्बिड कलर किसकी वजह से? इन्फेक्शन की वजह से। तो वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, मतलब कि मैं कह सकता हूं यहाँ पे वायरल मेनिंजाइटिस या बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस, बिल्कुल राइट ना, क्योंकि क्या है इन्फेक्शन, तो वायरल मेनिंजाइटिस और बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सुनना, क्वेश्चन आ चुका है। वायरल बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस में किस किस का लेवल बड़ा होता है, जो भी मैंने बताया था, प्रोटीन, और किसका लेवल डिक्रीज रहेगा? डेक्सट्रोज एंड क्लोराइड, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डेक्सट्रोज और क्लोराइड का लेवल डिक्रीज होता है, जबकि जस्ट अपोजिट वायरल इन्फेक्शन के अंदर decrease protein and increase dextrose and chloride, okay, और इंक्रीज लिम्फोसाइट, ठीक है, इंक्रीज लिम्फोसाइट। गाइड क्लियर है ना यहां तक सभी को? देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज जो मैंने भी बोली है आपको, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि वायरल में किसका लेवल बढ़ता है, क्यों बढ़ता है, सुनना ध्यान से। बैक्टीरिया जो होता है वो एक प्रोटीन सब्सटेंस का बना होता है, एंड जिसकी वजह से प्रोटीन, बैक्टीरिया मरेगा तो वहां पे प्रोटीन का लेवल इंक्रीज होगा, तो प्रोटीन अपने आप बढ़ जाएगी वहां पे। अब और क्या हो सकता है, ट्यूबरक्लोसिस के अंदर किसका लेवल इंक्रीज होता है? अगर ट्यूबरक्लोसिस वाली कंडीशन हो गई, ट्यूबरक्लोसिस मेनिंजाइटिस, तो वहां पे जो लेवल बढ़ेगा वो भी किसका बढ़ेगा? लिम्फोसाइट।
And one more thing, जो आपका फंगल इन्फेक्शन होता है एंड जो ट्यूमर होता है उस कंडीशन के अंदर भी प्रोटीन का लेवल इंक्रीज होता है, ध्यान रखना। ट्यूमर कहाँ, ब्रेन में और फंगल इन्फेक्शन में, ठीक है। ट्यूमर और फंगल इन्फेक्शन में भी किसका लेवल इंक्रीज होता है, आपके प्रोटीन का। और अगर सी एस एफ में पस प्रेजेंट है, वो भी सुन लो, सी एस एफ में पस प्रेजेंट है तो न्यूट्रोफिल्स इंक्रीज होंगी। क्या क्या इंक्रीज होंगी, न्यूट्रोफिल्स। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जितना बताया समझ में नहीं आया तो वीडियो को बैक करके देख लेना, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ऐसी चीजें हर कहीं नहीं मिलेंगी आपको, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ जाना चाहिए। अब जो कॉम्प्लिकेशन है, ठीक है, कॉम्प्लिकेशन से बात सुन लीजिए मेरी। कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकता है, आपने जहां पर निडल इंसर्ट की थी, सबसे पहले बात तो अगर एसेप्टिक टेक्निक यूज नहीं की तो इन्फेक्शन करवा सकते हो, ठीक है, इन्फेक्शन करवा सकते हो। तो कॉम्प्लिकेशन, वीडियो को लाइक और शेयर प्लीज। इन्फेक्शन, दूसरा सी एस एफ के पास काम कर रहे हो, कंप्रेशन बैंडेज इफेक्टिव नहीं थी, सी एस एफ लीकेज हो गया। तीसरा हेमेटोमा हो सकता है, ठीक है, हेमेटोमा हो सकता है। और क्या हो सकता है, पेन और ब्रेन स्टेम हर्निएशन। जो बता रहा हूं ब्रेन स्टेम हर्निएशन कैसे होगा, सुनिए ध्यान से। सी एस एफ लीकेज हो रहा है कंटिन्यू, जिसकी वजह से एक वैक्यूम क्रिएट होता है, एक नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है, जिसकी वजह से ब्रेन स्टेम खिंच के आपके सब एरेक्नॉइड स्पेस के अंदर आ जाता है, जो जिससे जिसको आप बोलते हो हर्निया, मतलब कि वहां का पार्ट निकल के कहीं और आ गया, उसे आप क्या बोलोगे, ब्रेन स्टेम हर्निएशन, ठीक है, इसको आप कहते हो ब्रेन स्टेम हर्निएशन। यहाँ पे एक क्वेश्चन आ चुका है सी एस एफ लीकेज से, वो क्या आया है कि अगर सी एस एफ लीकेज हो रहा है तो प्रायोरिटी नर्सिंग एक्शन क्या होगा। तो सबसे पहला आपका होना चाहिए नर्सिंग। देखो प्रायोरिटी नर्सिंग एक्शन अलग होते हैं, मैनेजमेंट अलग होते हैं, ठीक है। तो देखो एक्शन क्या होगा, पेशेंट को पोजीशन दे दो, कौन सी, ट्रेंडलनबर्ग, मतलब कि पेशेंट का जो फुट एंड होता है उसको एलिवेट कर दो, फुट एंड को एलिवेट कर दो। मरीज ऐसे सोया था जैसे ये तो क्या थे उसके पैर, हाँ, तो आप क्या करो, इसको ऐसे था ना तो इसको यूं कर दो, मतलब सर नीचे पैर ऊपर, तो क्या होगा जिससे सी एस एफ का जो आ, जो फ्लो था वो उसके ब्रेन की तरफ ही रहेगा, आएगा ही नहीं, ग्रेविटी की वजह से नीचे आता है तो वो ऊपर ही जाएगा, जिससे लीकेज कम हो जाएगा। दूसरा और क्या हो सकता है, ठीक है, और क्या हो सकता है, तो देखो यहाँ से सुनना, आपने पोजीशन दे दी, अब वहाँ पे फ्लूइड का अमाउंट डॉक्टर को इन्फॉर्म करना, फिर दूसरा डॉक्टर को इन्फॉर्म, तीसरा वहाँ पे आपको आईवी थेरेपी के थ्रू फ्लूइड एडमिनिस्ट्रेशन करना है, फ्लूइड एडमिनिस्ट्रेशन करना है। चौथा आपको कोल्ड कंप्रेशन दे सकते हो, कोल्ड कंप्रेशन कर सकते हो। लेकिन अगर यही आपसे पूछता what is the priority nursing management, what is the priority nursing management, तो देखो फ्लूइड की कमी हो रही है, फ्लूइड की कमी हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में क्या करोगे, सी एस एफ लीकेज, मतलब कि इंक्रीज फ्लूइड, फ्लूइड का लेवल इंक्रीज कर दो आप, फ्लूइड का लेवल इंक्रीज कर दो। Then उसके बाद आपको क्या करना है, पेशेंट के फुट एंड को एलिवेट करना है। फिर तीसरा आपको आइस पैक लगा के साइड को कंप्रेस करना है। तो ये आपके जो मैं आपको एक बार रिवाइज करवा देता हूँ, क्वेश्चन बनेंगे वो आपके बनेंगे साइड से, पोजीशन से, एंड आपका जो कौन सी कंडीशन में नहीं कर सकते, कॉन्ट्राइंडिकेशन। तीसरा आप जो नीडल यूज कर रहे हो कितने नंबर की यूज कर रहे हो। चौथा आप कॉम्प्लिकेशन के अंदर सी एस एफ लीकेज वाला है। यही आपके लंबर पंक्चर से क्वेश्चन बनते हैं। सो गाइज वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट, इसी तरीके से आपका सपोर्ट बना रहे एंड अपने दोस्तों को शेयर करना, ठीक है। एंड आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट क्लास में देखते हैं। Thank you, thank you so much.